इस वीडियो का टाइटल है, पहली बार कंप्यूटर को हाथ लगा रहे हो तो तो क्या? तो ये कि भाई आपको ये वीडियो एंड तक देखना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप पहली बार कंप्यूटर को इस्तेमाल कर रहे हो, आपको कंप्यूटर के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं है, तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना चाहिए, क्योंकि इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में। बेसिकली ये एक वीडियो नहीं होने वाला है, इसकी एक सीरीज़ ही होने वाली जो मैं पार्ट पार्ट में अपलोड करने वाला हूँ। सेवन पार्ट्स में मैं कंप्यूटर फंडामेंटल के बारे में आपको बताने वाला हूँ। हालांकि इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, जो कि सेवन पार्ट का कंबाइन लगभग तीन साढ़े तीन घंटे का वीडियो है। अगर आपने देखा है तो वेल एंड गुड, नहीं देखा है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो पूरा वीडियो देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों का कहना था कि सर एक साथ तीन साढ़े तीन घंटे का वीडियो हमसे नहीं होगा, तो इसलिए मैंने ये पार्ट पार्ट में वीडियो बनाया है। तो पहले पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ Computer Parts के बारे में। बेसिकली इस पार्ट में मैं Computer Parts के बारे में बताऊंगा। आपको कंप्यूटर के बारे में बिल्कुल जानकारी नहीं भाई, सीपीयू किसे कहते हैं, मॉनिटर क्या होता है, कीबोर्ड क्या होता है, फिर इनपुट डिवाइसेस क्या होता है, प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है, आउटपुट डिवाइस क्या होता है, डिवाइसेस के बारे में डिटेल जानकारी इस पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, तो डिटेल में अगर आप सीखना चाहते हैं computer fundamental, तो ये सात पार्ट आपको लगातार देखने चाहिए। ये पहला पार्ट है और हर सोमवार को, मतलब एवरी मंडे शाम को मिलेगा पाँच बजे आपको एक नया वीडियो इस पार्ट का। तो आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अभी, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और इस वीडियो को बनाने के लिए मेहनत लगी है, तो हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, भूलिएगा नहीं। वीडियो देखते समय लाइक कीजिए, देखने के बाद लाइक कीजिए, लेकिन लाइक ज़रूर कीजिए। साथ ही में दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिनको ज़रूरी है। अगर आपने ये सीख लिया तो उनके साथ शेयर कीजिए जिनको कंप्यूटर सीखना है, लेकिन वो डर रहे भाई ये इसे क्या कहते हैं, मैंने अगर कोई गलत बटन प्रेस कर दिया तो कुछ गड़बड़ ना हो जाए, ऐसा अगर उनको लग रहा है तो उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, आप भी अच्छे से देख लीजिए। सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश, complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। शुरू करते हैं Computer Parts का इंट्रोडक्शन। Let's begin. तो जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा था कि हम सात चैप्टर में इसे डिटेल में सीखने वाले, तो सबसे पहला चैप्टर है हमारा computer introduction, computer definition. Computer की डेफिनेशन सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं और उसके बाद कंप्यूटर के पार्ट्स के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। अब कंप्यूटर का बहुत सारे लोग फुल फॉर्म निकालते हैं। बेसिकली कंप्यूटर का फुल फॉर्म नहीं होता है, आप कुछ भी निकालने के लिए निकाल सकते हो, लेकिन कंप्यूटर एक वर्ड है दोस्तों, जैसे कि एक इटैलिक वर्ड है कंप्यूट। याद रखिए जब कंप्यूटर साइंटिस्ट ने डेवलप किया था तो ये कैलकुलेशन करने वाली मशीन थी। ये बातें बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, मैं डिटेल में बता रहा हूँ, इसे ध्यान में रखो। ये कैलकुलेशन करने वाली मशीन थी जब ये स्टार्टिंग में इन्वेंट किया गया था, तो उस टाइम पे इटैलिक लैंग्वेज में कंप्यूट नाम का एक वर्ड है जिसका मीनिंग होता है कैलकुलेशन करना। तो इस मशीन को नाम दिया गया है कैलकुलेशन करने वाली मशीन को कंप्यूटर। अब ये खाली कैलकुलेशन ही नहीं करता, आपको पता है बाहुबली मूवी भी इससे बना है और बहुत सारी चीज़ें आजकल होती है, आपको मुझे डिटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसका नाम कंप्यूटर कैसे है? इटैलिक लैंग्वेज में कंप्यूट मतलब कैलकुलेट करना, और वही compute becomes computer, right. Calculation करने वाली मशीन थी, इसलिए कैलकुलेटर का ही बन गया एक एडिशनल वर्जन जिसे हम कंप्यूटर बोलते हैं। अब तो ये बहुत सारी चीज़ें करता है और कहाँ कहाँ यूज़ होता है ये मुझे डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको बताऊंगा कंप्यूटर की डेफिनेशन क्या होती है। Computer it is an electronic device. याद रखिए, अगर आपको कहीं पे डेफिनेशन बतानी तो आप ये बता सकते हैं। Computer it is an electronic device, it works with IPO system, यानी कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो इलेक्ट्रिसिटी पे चलता है और ये आईपीओ सिस्टम में वर्क करता है। आईपीओ मतलब input, process and output. I stands for input, P stands for process, O stands for output. अब इनपुट मतलब कंप्यूटर को हमें कुछ इंस्ट्रक्शन देने होते हैं, वो ऑटोमेटिकली काम नहीं करेगा जब तक हम इंस्ट्रक्शन पास नहीं करेंगे। तो इंस्ट्रक्शन पास करने वाले डिवाइसेस को यहाँ पे इनपुट डिवाइसेस बोला जाता है। याद रखिए, the devices which through we pass the information to computer और we instruct to computer, that is known as input devices. जिसके जरिए कंप्यूटर को हम इंस्ट्रक्शन देते हैं उन डिवाइसेस को इनपुट डिवाइसेस कहा जाता है। इनपुट डिवाइसेस मैंने आपको बताया। उसके बाद प्रोसेसिंग, यानी कि हम जो डेटा टाइप कर रहे हैं या जो भी हम कमांड दे रहे हैं उसके ऊपर प्रोसेस करना, दिमाग लगाना कि भाई इसको क्या करना है। जैसे मैंने twenty five plus twenty five type किया तो उसे फिफ्टी करना है, ये कंप्यूटर को पता है, कंप्यूटर के ब्रेन को पता है, और उस ब्रेन को सीपीयू कहा जाता है, प्रोसेसिंग डिवाइस कहा जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहा जाता है, और अलग अलग नाम है। तो यहाँ पे बेसिकली सीपीयू ये होता है प्रोसेसिंग डिवाइस, और तीसरा होता है output devices. Output device, the devices which through we can get the data, that is monitor. अब इन डिवाइसेस को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, डोंट वरी। पहले मैं बस आपको बता रहा हूँ कि कौन कौन से डिवाइसेस होते हैं, input, processing and output. Output devices, the devices which through we get the data from computer, हमें रिजल्ट दिखाई देता है कि भाई हाँ ये ये मैंने टाइप किया, ये रिजल्ट आ गया। So that is called output devices. तो ये हो गया कंप्यूटर की डेफिनेशंस। बेसिकली कंप्यूटर की डेफिनेशन मैंने आपको बताई। अब हम Computer Parts की तरफ जाते हैं और कंप्यूटर्स के पार्ट्स को डिटेल में समझते हैं। जैसे मैंने आपको कहा था कि कंप्यूटर के तीन सेक्शन में पार्ट्स होते हैं, जैसे इनपुट डिवाइसेस हो गया, प्रोसेसिंग हो गया, आउटपुट डिवाइसेस हो गया, और इसमें स्टोरेज भी होता है। बेसिकली पहले हम इनपुट डिवाइसेस के बारे में जानते हैं। इनपुट डिवाइसेस मैंने आपको कहा था कि डिवाइसेस जिनके थ्रू कंप्यूटर को डेटा देते हैं, तो ऐसे कौन कौन से डिवाइसेस हैं जिनके थ्रू हम कंप्यूटर को डेटा देते हैं, जरा बताओ। नहीं पता है तो मैं बता देता हूं, आपको पता भी होगा। जैसे कीबोर्ड हो गया, कीबोर्ड के थ्रू हम क्या करते हैं, alphabetical data, numerical data enter करते हैं, राइट। तो ये इनपुट डिवाइस कहा जाता है। उसके बाद माउस हो गया, ये भी इनपुट डिवाइस है जिसके थ्रू हम कुछ इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि भाई इधर क्लिक, उधर क्लिक, ये करो, शट डाउन वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये माउस के थ्रू भी एक इंस्ट्रक्शन जाता है कंप्यूटर के थ्रू, ये भी इनपुट डिवाइस है। कीबोर्ड और माउस कॉमनली इनपुट डिवाइस है। कॉमनली यानी कि इनके बगैर आप कंप्यूटर ऑपरेट नहीं कर सकते। याद रखिए, keyboard and mouse commonly input device है, ये चाहिए चाहिए। आप बोलोगे माउस नहीं रहेगा तो भी मैं कीबोर्ड से शॉर्टकट की से एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन ड्राइंग डिजाइनिंग पार्ट करना है, बाहुबली मूवी बनाना है, कार्टून्स बनाने, you need mouse, right.
माउस की ज़रूरत वहाँ पे है, माउस के बगैर होगा क्या नहीं होगा। तो ये दोनों कॉमनली इनपुट डिवाइसेस। इसके अलावा वेब कैमरा होता है। वेब कैमरा वेब कैमरा आपको पता रहेगा, जो स्क्रीन पे मैं आपको दिखाता हूँ। वेब कैमरा जो कि आप चैट वगैरह कर रहे हो तो ज़रूरी होता है ऑनलाइन चैट के लिए आपका वीडियो दिखने के लिए सामने वाले को, राइट। तो वेब कैमरे की ज़रूरत तब होती है। और वेब कैमरा एक इनपुट डिवाइस है, आपका वीडियो इनपुट कर रहा है, पिक्चर्स इनपुट कर रहा है, that is what input device. और वेब कैमरा लैपटॉप में तो इनबिल्ट रहता है, कंप्यूटर में आपको अलग सा खरीदना पड़ता है। उसके बाद स्कैनर भी इनपुट डिवाइस हो गया। स्कैनर के थ्रू हम इमेजेस स्कैन करके कंप्यूटर में देते हैं, याद रखिए। लेकिन स्कैनर में यहाँ पे अकेला स्कैनर नहीं रहता है, स्कैनर के अलग चार टाइप रहते हैं, जो स्कैनर के टाइम हम सीखेंगे, स्कैनर के चैप्टर में सीखेंगे कौन कौन से टाइप रहते हैं। और प्रिंटर के भी कुछ टाइप रहते हैं, वो भी मैं आपको प्रिंटर के चैप्टर में बताऊंगा। लेकिन फिलहाल स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है क्योंकि हम डेटा इन कर रहे हैं, लेकिन ये कॉमनली इनपुट नहीं है। जब आपको ज़रूरत है, इसे स्पेशलाइज इनपुट कहा जाता है। मतलब कैमरा हो गया, स्कैनर हो गया, या फिर लाइट पेन हो गया, जिसके जरिए हम सिग्नेचर करेंगे लाइट पैड पे, वो अंदर दिखाई देगा कंप्यूटर में। स्क्रीन पे सारी इमेजेस मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये जो लाइट पैड होता है जिसके जरिए हम सिग्नेचर करते हैं वो कंप्यूटर में दिखाई देते हैं, यानी कि इनपुट हो रहा है। उसके अलावा हम गेम खेलने के लिए जॉयस्टिक यूज़ करते हैं, वो तो बचपन से आपको अब तो जानते होंगे भाई जॉयस्टिक, राइट। जो जॉयस्टिक जिससे हम गेम खेलते हैं, और या फिर ट्रैक बॉल हो गया जो पुराना माउस की जगह यूज़ किया जाता था। तो ऐसे इनपुट डिवाइसेस जो स्पेशलाइज इनपुट डिवाइसेस के नाम से जाने जाते हैं। इसके अलावा माइक भी हो गया, जैसे मैं बोल रहा हूँ ये आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, so this is also specialise input device, जब जरूरी है तभी हम लगाते हैं, राइट। तो ये हो गया इनपुट डिवाइसेस के बारे में जानकारी मैंने आपको दे दी। ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का वीडियो पसंद आया तो वही लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और साथ ही में चैनल पर नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब कीजिए। ऑलरेडी किया है तो दोबारा मत कीजिए, बस आपको वो लाल बटन दिख रहा है सब्सक्राइब, उसे ग्रे करना है, दोबारा लाल नहीं करना है, ज़रूर कीजिए। और साथ ही में मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है, मैं जो भी पढ़ा रहा हूँ आपको समझ में आ रहा है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, जहाँ पे मेरी वेबसाइट है, घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज, कंप्यूटर हार्डवेयर या फिर computer basic to advance courses सीखने का मौका आपको मिलेगा घर बैठे बैठे विद Certificate. जी हाँ, बहुत ही कम फीस में मैंने मेरी वेबसाइट के ऊपर ये कोर्सेज रखे हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी मेरा एप्लीकेशन वेबसाइट की, जहाँ से आप घर बैठे बैठे मोबाइल के ऊपर या फिर आप अपने लैपटॉप के ऊपर घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीख सकते हैं with practice file and all detail courses है दोस्तों। जी हाँ, इतने एडवांस लेवल पे तो आपको ऑफलाइन क्लासेस में भी नहीं मिलेगा। ऑनलाइन सीखने का ये बेनिफिट होता है कि भाई आपका यहाँ पे समय बचता है। जैसे आप ये आप ये ऑनलाइन कोर्स सीख रहे हो तो आपका समय बचता है, फिर आप कम फीस में ज़्यादा कोर्सेज सीखते हो और रिपीट रिपीट चीज़ों को सीख सकते हैं। तो ज़रूर चेकआउट कीजिए मेरे कोर्सेज। फिलहाल तो अपने आगे के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। अब प्रोसेसिंग डिवाइसेस के बारे में थोड़ी सी एडवांस जानकारी देता हूँ। प्रोसेसिंग, सीपीयू, सीपीयू मतलब कंप्यूटर का दिमाग, ब्रेन। अगर आपका ये ब्रेन हटा दिया गया तो भाई बॉडी कुछ काम की नहीं है। वैसे कंप्यूटर का ब्रेन है सीपीयू, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। एक छोटी सी चिप रहती है जो आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रही है। ये चिप जो पूरे कंप्यूटर पे नियंत्रण रखती है, क्या प्रोसेस होना है, क्या नहीं प्रोसेस होना है, कहाँ पे स्टोर करना है, कहाँ पे डेटा लेके जाना है, कैसे करना है, सारे इंस्ट्रक्शन ये फॉलो करता है, ये चिप के ज़रिए होता है। यहाँ पे इसे कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है। याद रखिए, ये चिप नहीं तो कुछ भी नहीं है, राइट। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट डिवाइसेस है प्रोसेसिंग, प्रोसेस करता है कंप्यूटर के सारे इंस्ट्रक्शन को। उसके बाद आउटपुट डिवाइसेस, आउटपुट में हमें मॉनिटर पता है जिसके ज़रिए हमें डिस्प्ले मिलता है।
और प्रिंटर पता है जिसके ज़रिए हमें प्रिंट आउट्स मिलता है। अब मॉनिटर के आउटपुट को ध्यान से सुनिएगा, monitor output is known as soft copy. ज़्यादातर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के जो क्वेश्चंस रहते हैं ना, उसमें ये पूछा जाता है कि भाई मॉनिटर के आउटपुट को क्या बोला जाता है, सॉफ्ट कॉपी, क्योंकि हम यहाँ पे कभी भी एडिट कर सकते हैं। And printer output known as hard copy. याद रखिए प्रिंटर से जो आउटपुट आता है वो प्रिंट आउट है, उसमें हम एडिट नहीं कर सकते, एक बार प्रिंट निकल गया निकल गया भाई, राइट। तो आपको ये समझ में आया कि भाई प्रिंटर का जो आउटपुट है वो हार्ड कॉपी है, मॉनिटर का आउटपुट सॉफ्ट कॉपी। ये एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन। और यहाँ पे मैंने मॉनिटर और प्रिंटर के बारे में बताया, ये आउटपुट डिवाइस है, राइट। यहाँ पे प्रिंटर स्पेशलाइज में आता है, मॉनिटर कॉमनली आता है क्योंकि वो चाहिए चाहिए, मॉनिटर के बगैर आप देख कैसे सकते भाई, कुछ नहीं देख सकते, राइट। और उसके अलावा आउटपुट डिवाइसेस में स्पीकर आता है, स्पीकर लगाओ म्यूजिक, ओके, वो बताने की जरूरत नहीं। तो ये आउटपुट डिवाइसेस है। तो input processing and output devices को हमने जान लिया है। अब ये है कंप्यूटर के पार्ट्स के बारे में। अब स्टोरेज डिवाइसेस के बारे में जानते हैं। स्टोरेज डिवाइसेस में हार्ड डिस्क एक आता है, हार्ड डिस्क ड्राइव जिसे हम कहते हैं, जो मैकेनिकल डिवाइस रहता है, और अभी लेटेस्ट में एसएसडी आ रहा है। हार्ड डिस्क एंड एसएसडी में क्या अंतर है? हार्ड डिस्क एक मैकेनिकल है, मतलब अंदर एक मोटर है, प्लेटर है, उसके ऊपर डेटा रिकॉर्ड होता है। और एसएसडी एक मेमोरी कार्ड की तरह है, सिंपल है। मेमोरी कार्ड आपको पता है एक चिप के फॉर्मेट में होता है। तो अगर आप कंप्यूटर खरीदने का सोच रहे हैं इन फ्यूचर, तो एसएसडी वाला ही ज़्यादातर मैं रिकमेंड करूंगा लेने के लिए। हाँ, स्टोरेज के लिए आप हार्ड डिस्क ले सकते हैं, लेकिन आपको ओएस चलाना है तो एसएसडी, मतलब एक कंप्यूटर में दो दो तीन तीन चार चार हार्ड डिस्क लग सकती है, याद रखिए। तो एक एसएसडी लगाओ और एक एचडीडी लगाओ। एसएसडी कम स्टोरेज वाली ले लो क्योंकि वहाँ पे बस ऑपरेटिंग सिस्टम रन करो, और एचडीडी जो है ज़्यादा स्टोरेज वाली ले लो। ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें लग रही होगी भाई एचडीडी एसएसडी, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी कोर्स डिज़ाइन किया है हार्डवेयर का, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दूंगा। हार्डवेयर का पूरा का पूरा कोर्स है आईएसओ Certificate के साथ, चेकआउट कीजिए अगर आप इंटरेस्टेड हो ये सारी चीज़ें जानने के लिए कि भाई एसएसडी एचडीडी क्या क्या होता है, बहुत सारी चीज़ें उसमें क्या क्या डिफरेंस है, वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन की है। और वैसे भी मैंने कंप्यूटर हार्डवेयर का एक वीडियो भी बनाया है, अगर आप फ्री में देखना चाहते हो तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं दो घंटे का, लेकिन कोर्स सीखना चाहते हो तो दस घंटे का कोर्स भी सीख सकते हैं, वो डिपेंड है। अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो आप चेक कर सकते हैं उस कोर्स को भी। तो सबसे पहले हमने कंप्यूटर के एक्सटर्नल पार्ट्स के बारे में जान लिया। इंटरनल पार्ट्स भी होते हैं, इसके अंदर मदरबोर्ड होता है जो कंप्यूटर के सारे डिवाइसेस को अटैच रखता है। उसके बाद रैम होता है जो कि प्रोसेसिंग स्पीड के लिए यूज़ किया जाता है। स्क्रीन पे रैम भी मैं दिखा रहा हूँ किस तरह से रैम की चिप रहती है, ये आपके कंप्यूटर के प्रोसेसिंग स्पीड बढ़ाने के लिए यूज़ होता है। और उसके बाद एस एम पी एस होता है जो कंप्यूटर में पावर सप्लाई प्रोवाइड करने का काम करता है, स्विच मोड पावर सप्लाई। पुराने कंप्यूटर में डी वी डी राइटर या सी डी राइटर हुआ करते थे, जो स्क्रीन पर मैं इमेजेस आपको दिखा रहा हूँ। ये इंटरनल पार्ट है, याद रखिए सीपीयू के अंदर के जो इंटरनल पार्ट है, इसकी ज़्यादा जानकारी मैं यहाँ पे नहीं दूंगा क्योंकि ये हार्डवेयर का सेशन नहीं, लेकिन बस आपको नॉलेज दे रहा हूँ कि भाई ये कंप्यूटर के पार्ट्स है। तो भाई ये पहला चैप्टर मैंने कवर कर दिया है Computer Parts का। सो दोस्तों ये था Computer Fundamental Series का पार्ट वन, जिसमें मैंने Computer Parts के बारे में आपको जानकारी दी है। अगर आप आगे का पार्ट देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ऑलरेडी किया है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट मंडे को शाम को पाँच बजे, याद रखिए, नोट डाउन कर लीजिए, वैसे भी मेरी नोटिफिकेशन आपको मिल ही जाएगी। बाय बाय गाइज, सीखते रहो, सिखाते रहो, अपना ख्याल रखो।